हेलो बच्चों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel write academy में। आज हम कक्षा ग्यारह विषय गणित की त्रिकोणमिति की अगली एक्सरसाइज में प्रयुक्त होने वाले सूत्रों को हैं बता रहे हैं। इसके बाद हम आपके समक्ष एक्सरसाइज को हल करेंगे। सूत्र नंबर पहला है बच्चों कि अगर आपको किसी जगह पर साइन ए प्लस बी प्राप्त होता है तो इसको हम कर देते हैं sine A cos B plus cos A sine B. इस जगह पर अगर साइन ए माइनस बी मिलता है अगर आपको, तो इसे कर देते हैं हम sine A cos B minus cos A sine B. इसी क्रम में आगे आपको मिलेगा कॉस ए प्लस बी, तो इसको हल करते हैं तो देखिए cos A cos B minus sine A sine B. ध्यान रखना है कि कॉस में प्लस होगा तो इस जगह पे माइनस रहेगा, दोनों टर्म एक साथ आएंगे कॉस ए कॉस बी। अब इस जगह पे cos A minus B equal to आपको मिलेगा cos A cos B plus sine A sine B. इसके बाद मिलता है आपको tan A plus B equal to क्या होता है, देखिए tan A plus tan B वटे one minus tan A tan B. Tan A minus B की तरफ चलते हैं तो tan A minus B equal to tan A minus tan B बटे one plus tan A into tan B. यहाँ हमें ध्यान रखना है कि अगर यहाँ माइनस है तो ऊपर माइनस आएगा, यहाँ प्लस हो जाता है, और यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस होगा, नीचे माइनस हो जाता है। कॉट को हम लिख नहीं रहे हैं। इसके बाद बच्चों अगर आपको मिलता है साइन टू ए, क्या मिलता है, साइन टू ए को हम कर देते हैं टू साइन ए और कॉस ए, और इसके बाद और होता है ये टू टेन ए बट्टे one plus tan square A. Sine two A का मान two sine A cos A भी होता है और two sine two tan A बट्टे one plus tan square A भी होता है। अब एक बच्चों मिलता है हमको कॉस टू ए, इसको जब मैं हल करता हूँ तो cos square A minus sine square A, यही बराबर होता है two cos square A minus one, यही बराबर होता है one minus two sine square A, और यही बराबर होता है one minus tan square A बट्टे one plus tan square A के। कॉस टू ए का ये हो गया। अब इसके बाद बच्चों आते हैं हमारे टेन टू ए। क्या टेन टू ए के लिए हम रखते हैं टू टेन ए बट्टे one minus tan square A. क्या हो जाता है? वन माइनस टेन स्क्वायर ए। इसके बाद इसमें और, और भी सूत्र हैं, जैसे आपको मिलता है कि साइन नब्बे माइनस थीटा, तो ये मैं पहले आपको चतुर्थांश के अकॉर्डिंग बता ही चुका हूँ, तो इनको करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके बाद में आपको मिलता है sine C plus sine D, क्या मिलता है? Sine C plus sine D अगर मिलता है तो इसे हम करेंगे two sine C plus D by two into sorry cos C minus D by two. इसके बाद अगर आपको कहीं मिले sine C minus sine D, तो ये क्या मिल जाता है? Two cos C plus D by two into sine C minus D upon two. अब इसके बाद अगर आपको मिलता है किसी जगह पर cos C plus cos D, तो इसको हम कर देते हैं two cos C plus D upon two into cos C minus D upon two. सूत्र है टू कॉस ए, कॉस बी अगर मिलता है हमें तो इस जगह पे लिख देते हैं cos A plus B plus cos A minus B. अगर इसी जगह पर आपको two sine A sine B अगर मिलता है तो इस जगह पे आप क्या करेंगे, cos A minus B minus cos A plus B, ठीक है ना। और इसके बाद एक होता है हमारा cos C minus cos D, अगर ये सूत्र आपको मिलता है तो two sine C plus D by two into sine D minus C upon two कर देते हैं। हम्म। अगर इसके आगे आपको साइन थ्री ए अगर मिलता है तो आप इसको लिखेंगे three sine A minus four sine cube A. इसी क्रम में अगर आपको कॉस थ्री ए मिलता है तो इसको कर देंगे four cos cube A minus three cos A. ऐसे ही अगर आपको किसी जगह पर टेन थ्री ए रखा हुआ मिलता है तो टेन थ्री ए के लिए हम क्या कर देते हैं, three tan A minus tan cube A mine बट्टे one minus three tan square A. इस तरह से बच्चों ये इस एक्सरसाइज में जो आगे एक्सरसाइज आएगी उसमें प्रयुक्त होने वाले सारे सूत्रों को मैंने इसमें समावेश कर दिया है। कल मिलते हैं आपको एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए।